नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल avighna universal remedies पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए नया टॉपिक लेकर वापस आए हैं और आज का हमारा विषय है नए साल का पहला शनिवार 6 जनवरी को पड़ रहा है। इस दिन शनि ग्रह एक खास स्थिति में रहेंगे जिसकी वजह से कुछ राशियों पर खास असर पड़ेगा। ये असर हानिकारक और लाभकारी दोनों हो सकते हैं। आज हम आपको उन राशियों के बारे में बताएंगे जिनको शनि की इस अवस्था के कारण लाभ होने वाला है और उनकी ज़िंदगी में नया मोड़ आएगा। आइए जानते हैं राशियों के बारे में। नंबर वन पे है मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए साल का पहला शनिवार काफ़ी लाभदायक सिद्ध होने वाला है। मेष राशि के जातक इस दिन मंदिर में जाकर तेल का दीपक जलाएंगे तो उनकी बुरी किस्मत दूर हो जाएगी। मेष राशि के रुके सभी कार्य सिद्ध होना शुरू हो जाएंगे। किस्मत में बड़ा बदलाव आएगा। यदि आप कहीं निवेश करना चाहते हैं तो ये महीना काफ़ी शुभ है। निवेश से काफ़ी लाभ होने की संभावना है। नंबर दो पे है धनु राशि। धनु राशि के लिए साल का पहला शनिवार काफ़ी शुभकारी सिद्ध होने वाला है। साल के पहले शनिवार को धनु राशि के जातक को शनि मंदिर में घोड़े की नाल चढ़ानी चाहिए। ऐसा करने पर आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा होगी, धन आगमन के नए द्वार खुलेंगे, आपके शत्रुओं का नाश होगा। भूलकर भी धनु राशि के जातक शराब और मांस का सेवन न करें, इससे शनिदेव क्रोधित हो जाएंगे और आपकी अच्छी किस्मत बुरी किस्मत में भी बदल सकती है। नंबर तीन पे है कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातक के लिए साल का पहला शनिवार सबसे ज़्यादा लाभकारी है। आपको साल के पहले शनिवार को व्रत रखना चाहिए और शनिदेव के मंदिर में तेल के दिए जलाने चाहिए। ऐसा करने से आपकी सारी मनोकामना पूर्ण होगी। यदि आप कुंवारे हैं तो इस साल जल्द ही आपके जीवन में सच्चे प्यार का आगमन होगा। नंबर जिन राशियों के नाम यहाँ नहीं है उनके लिए चिंता करने की कोई बात नहीं है। साल के पहले शनिवार के दिन ये सभी शनिदेव के मंदिर में तेल का दीपक जलाएंगे और काली गाय को हलवा पूड़ी खिलाएंगे तो शनिदेव देव आपके जीवन में आने वाली सभी परेशानियों को दूर करेंगे। तो दोस्तों, आज का हमारा आर्टिकल आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और कोई भी सवाल हो कमेंट बॉक्स में अपना सवाल पेश कीजिएगा। धन्यवाद। शुभ रात्रि।